H T Smartcast.
आप सुन रहे हैं H D Smartcast और ये है लाइव हिंदुस्तान प्रोडक्शन।
आपका हमारे podcast में स्वागत है। इस podcast में हम जानेंगे सेक्स से संबंधित सभी जानकारियां, चाहे वो सेक्सुअल हेल्थ हो, हाइजीन टिप्स हो, रिलेशनशिप हो या उससे जुड़ी कोई भी समस्या। तो आइए let's talk खुलकर।
तो चलिए आज बात करते हैं उस बीमारी के ऊपर जिसे आप धात रोग कहते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि अरे क्या बात कर रही हैं आपकी, ये कोई रोग नहीं है, मैंने तो इसकी दवाई ली है और मैं ठीक भी हुआ हूँ। ये ऐसा ही है जैसे पानी के इंजेक्शन। आपकी भ्रांतियों का फायदा उठाकर कई सारे लोग आपको दवाइयां देते हैं, आप खाते हैं और आपको लगता है कि आप ठीक हो गए, जबकि असल में बीमारी आपके शरीर में नहीं है, आपकी सोच में है। और आज ऐसी ही एक भ्रांति के बारे में हम बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है धात रोग, जिसे धातु रोग या फिर धात सिंड्रोम भी कहा जाता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि धात रोग में आखिर होता क्या है। तो इसमें शख्स को ये लगता है कि उनके यूरिन से सीमन यानी वीर्य निकल रहा है और इसी वजह से उनको कमजोरी आने लगती है, थकान होने लगती है, तनाव रहने लगता है और कई बार इसका असर उनकी सेक्सुअल परफॉर्मेंस पर भी पड़ने लगता है। आपने सुना, लगता है, होता नहीं है। कंफ्यूज? धात रोग, धात सिंड्रोम एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें एक शख्स को लगता है कि उनके यूरिन से कोई चिपचिपा पदार्थ निकल रहा है और वो इसको सीमन समझ बैठते हैं, जबकि असल में सीमन और यूरिन कभी भी एक साथ नहीं आ सकते। I am sure बहुत सारे लोग मेरी बात पर तो बिलीव करेंगे नहीं, तो चलिए डॉक्टर से पूछ लेते हैं।
धात की समस्या कोई गंभीर रोग नहीं है, ये आपकी मनोवृत्ति है जो कि वीर्य के अराउंड डेवलप हो जाती है। यकीन मानिए, यूरिन और वीर्य कभी भी एक साथ नहीं आ सकते।
शुक्राणु टेस्टिकल्स की ट्यूब जैसी एक प्रणाली के भीतर विकसित होते हैं जिन्हें सेमिनिफेरस ट्यूबुल कहा जाता है। जन्म के समय नलिकाओं में साधारण गोल कोशिकाएं होती है और प्यूबर्टी के दौरान टेस्टोस्टेरोन और अन्य हार्मोन की वजह से ये कोशिकाएं शुक्राणु कोशिकाओं में बदल जाती है। ये कोशिकाएं तब तक विभाजित होती रहती हैं जब तक उनके पास एक सिर और छोटी पूंछ ना हो, जिसे टेडपोल कहा जाता है। इसके बाद शुक्राणु एपिडिडिमस में चले जाते हैं जहां वो अपना विकास पूरा करते हैं। इसके बाद शुक्राणु सेमिनल वेसिकल्स और प्रोस्टेट ग्लैंड के द्वारा छोड़े गए एक सफेद तरल पदार्थ में मिल जाते हैं जिससे वीर्य बनता है। सेक्स के दौरान इजैकुलेट करने पर ये वीर्य आपकी यूरेथ्रा से बाहर आ जाता है। वहीं यूरिन किडनी में बनता है और यूरिटर्स के माध्यम से ब्लैडर में आता है, वहां से यूरेथ्रा के माध्यम से बाहर निकलता है।
तो दोनों के बाहर निकलने की जगह सेम है जो कि यूरेथ्रा है। बाकी दोनों के प्रोसेस का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। कई बार सेमिनल वेसिकल्स, प्रोस्टेट ग्लैंड और काउपर्स ग्लैंड के सेक्रेशंस आपके पीनस में रह जाते हैं और जब आप यूरिन पास करते हैं तो वो साथ ही निकलने लगते हैं और आपको लगता है कि वो वीर्य है। और कई बार आपके यूरिन में से म्यूकस आने लगता है जो कि किसी इन्फेक्शन की ओर इशारा हो सकता है। इसी के साथ कई लोग ये कंप्लेन भी करते हैं कि उनकी स्टूल में वीर्य आ रहा है, जबकि वो वीर्य नहीं म्यूकस होता है। धात सिंड्रोम ज्यादातर एशियाई देशों में पाया जाता है क्योंकि यहाँ के लोग वीर्य को बहुत बड़ा चढ़ाकर देखते हैं और कई सारे मिथ्स उनके दिमाग में घर करते हैं, जैसे कि एक वीर्य की बूंद सौ खून की बूंदों के बराबर है, या फिर वीर्य से मर्दाना शक्ति तय की जाती है, वगैरह वगैरह। और यहाँ के लोग इंडियन टॉयलेट यूज करते हैं और इसी वजह से उनका यूरिन और स्टूल पर ज्यादा ध्यान जाता है। हालांकि कई केसेस में ये अच्छी बात भी है क्योंकि ये आपको कई सारे हेल्थ इश्यूज के बारे में बताता है, लेकिन इसके बारे में ओवर थिंक करने से आपको ऐसी प्रॉब्लम्स होती है। तो कहते हैं ना कि आफत थी, जिसने देख लिया वो फंस गया और जिसने नहीं देखा वो बच गया। तो देखिए, आप समझ ही गए होंगे कि धात रोग कोई रोग नहीं है, ये एक डिसऑर्डर है जिसे सिंपल काउंसलिंग के माध्यम से ठीक किया जा सकता है। लेकिन फिर भी इसे गंभीरता से लिया जाना बहुत जरूरी है क्योंकि इसका असर न केवल आपके मानसिक स्वास्थ्य बल्कि कई बार आपके शारीरिक स्वास्थ्य पर भी पड़ने लगता है। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं डॉक्टर के पास और उनसे पूछते हैं कि अगर किसी को धात रोग हुआ है तो उस दौरान क्या करना सही है।
धात रोग के इलाज की बात करें तो इसमें हम सबसे पहले मरीज की काउंसल करते हैं। उसका वीर्य के टुवर्ड्स जो भी परसेप्शन बना होता है, वीर्य को लेकर के उसके मन में जो भ्रम रहते हैं, उसके लॉस को लेकर के जो भी उनके मन में चल रहा होता है, उसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं। उसके अनुसार उनके लिए हम काउंसलिंग डिजाइन करते हैं कि उनके अंदर कौन कौन सी कॉग्निटिव एरर्स है। फिर हम आ, उन्हें एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर्स के बारे में, वीर्य के बारे में, उसके फॉर्मेशन के बारे में, आ, उसके जाने से वाकई में क्या शरीर में लॉस हो रहा है, नहीं हो रहा है, ये सब हम उन्हें एक्सप्लेन करते हैं। और साथ में अगर डिप्रेशन, एंजाइटी या अनिद्रा जैसी कोई समस्याएं हो रही होती हैं तो उनके लिए हम मेडिकेशन भी प्रिस्क्राइब करते हैं।
देखिए, साफ सी बात है, अगर आपको अपने यूरिन में कुछ एबनॉर्मल दिख रहा है तो बेहतर है कि आप जाएं और टेस्ट करा लें। हालांकि थोड़े पैसे लगेंगे लेकिन आप पूरी तरीके से निश्चिंत हो जाएंगे कि आप हेल्दी हैं और किसी भी भ्रांति को अपने दिमाग में जगह ना दें। किसी भी शख्स को ये ना बताने दें कि आप बीमार हैं, और वो तो तभी होगा जब आप इस बारे में खुलकर बात करेंगे।
तो ये था आज का हमारा एपिसोड। अपना फीडबैक शेयर करने के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं Facebook, Instagram, LinkedIn, YouTube and Twitter पर। हमारा हैंडल है at the rate H T Smartcast. साथ ही ऐसे और podcast सुनने के लिए आप लॉग इन करें W W W dot H T smartcast dot com पर।
आप सुन रहे हैं H T Smartcast और ये था live Hindustan production.
H T Smartcast.